बड़ी खबर के साथ दिल्ली के रोहिणी जिले के प्रशांत विहार इलाके में धमाके की तेज आवाज सुनाई दी। इस घटना के बाद इलाके में अफरा तफरी मच गई। ये धमाका सीआरपीएफ के स्कूल की दीवार के पास हुआ। धमाके के बाद धुएं का एक बड़ा गुबार भी देखा गया। इस घटना के बाद से इलाके के लोगों में दहशत का माहौल है। रोहिणी के डीसीपी अमित गोयल ने बताया कि धमाके के कारणों का पता लगाने के लिए एक्सपर्ट्स को बुलाया गया है। फिलहाल ये साफ नहीं है कि धमाका किस प्रकार का था और इसका स्रोत क्या था। डीसीपी ने कहा है कि जांच के बाद ही विशेषज्ञों की टीम स्थिति की विस्तृत जानकारी दे पाएगी। वहीं घटना की जानकारी फायर विभाग, फायर ब्रिगेड विभाग को सुबह दी गई, जिसके बाद तुरंत दो दमकल की गाड़ियां भेजी गईं। धमाका इतना जोरदार था कि पास की दुकान और दुकान के पास खड़ी गाड़ियों के शीशे तक टूट गए। तो रोहिणी में स्कूल के पास धमाके की खबर जो है सामने आई है और धमाका इतना तेज था कि आसपास जो खड़ी गाड़ियां थी उसके शीशे तक टूट गए। लेकिन फिलहाल गनीमत ये रही कि किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। आ, पुलिस, एफएसएल स्कूल के पास धमाके की एक खबर सामने आई। सीआरपीएफ स्कूल के पास धमाके की आवाज इतनी तेज थी कि जो आसपास की खड़ी गाड़ियां थी उनके शीशे तक टूट गए। फिलहाल अभी तक पुष्टि नहीं हो पाई है कि धमाका किस प्रकार की धातु के का था, क्या स्रोत था धमाके का। फिलहाल आपको बता दें कि सीआरपीएफ स्कूल के पास धमाका इतना तेज था कि आसपास के लोग वहां पर इकट्ठा हो गए। प्रशासन को मौके पर बुलाया गया, पुलिस की टीमें मौके पर मौजूद हैं, एफएसएल की टीम मौके पर है और जांच की जा रही है। फिलहाल आपको ये बड़ी जानकारी दे दें, ये प्रशांत विहार का इलाका है जहां पर सीआरपीएफ का स्कूल है, उसके पास ये धमाका हुआ। फिलहाल एफएसएल और पुलिस की टीमें मौके पर मौजूद हैं और जांच चल रही है कि आखिरकार किस चीज से धमाका हुआ है। आसपास की जो कई गाड़ियां खड़ी थी उनके शीशे तक टूट गए, तो आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि धमाका कितनी तेज होगा। और धमाके की आवाज इतनी तेज थी कि आसपास लोग इकट्ठा हो गए और अभी भी लोग दहशत के माहौल में हैं कि इस तरह से धमाका एक रिहायशी इलाकों में कैसे हो सकता है। फिलहाल एफएसएल की टीम, पुलिस प्रशासन मौके पर मौजूद है और जांच की जा रही है कि आखिरकार किस चीज से ये धमाका हुआ है। तो ये रोहिणी के प्रशांत विहार का इलाका है, वहां पर सीआरपीएफ स्कूल है, उसके पास ये धमाका हुआ और धमाका इतनी तेज था कि आसपास जितनी भी गाड़ियां खड़ी थी उनके शीशे तक टूट गए। लेकिन गनीमत ये रही कि किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। सुबह की ये पूरी घटना बताई जा रही है। प्रशांत विहार के इलाके के पास ये धमाका होता है, सीआरपीएफ स्कूल के पास, और धमाके की आवाज इतनी तेज थी कि आसपास जितने भी लोग थे वहां पर इकट्ठा हो गए। कई गाड़ियां वहां पर खड़ी थी, उसके शीशे तक टूट गए। लेकिन गनीमत ये रही कि किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। फिलहाल ब्लास्ट के बाद धुएं का गुबार भी वहां पर देखा गया। अब एफएसएल की टीम मौके पर है, पुलिस प्रशासन है मौके पर और जांच की जा रही है कि किस क्या स्रोत है धमाके का, किस चीज से धमाका हुआ है, उसके कारणों की जांच जो है चल रही है।